नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? सो, आज का जो वीडियो है वो सिर्फ मेंस आंसर राइटिंग से रिलेटेड है। नेक्स्ट पांच मिनट में मैं कवर करूंगा कि ऐसा एक्स्ट्रा आप क्या लिखें। आपने कुछ कन्वेंशनल टॉपिक्स पढ़े होंगे, अब उनको जब रेप्लिकेट करना है एग्जाम में, या तो आप मेंस 2024 लिख रहे हैं 20 सितंबर को, या आप मेंस 2025 लिख रहे हैं, वो क्या नया एक्स्ट्रा एज आपको अपनी आंसर कॉपी में लिखना है जिससे आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। देखिए, अगर आप नॉर्मल आंसर राइटिंग करेंगे तो नॉर्मल मार्क्स आएंगे। अब न्यू, न्यू एक्स्ट्रा एज क्या डालना है वही मैं आपको आज कवर कराने वाला हूं। पहले समझते हैं कि मैक्सिमम सिलेक्शंस UPSC कौन सा अटेम्प्ट में करा रहा है। सो, अगर मैं देखूं यहां पे तो मैक्सिमम सिलेक्शंस होते हैं थर्ड अटेम्प्ट में 20-21% के आसपास में, फिर फोर्थ अटेम्प्ट में 18-19%, फिर सेकंड अटेम्प्ट में, फिर फिफ्थ में, फिर सिक्स्थ में, फिर कहीं जाके फर्स्ट अटेम्प्ट का नंबर आता है। बट पिछले 4-5 साल से बहुत सारे यंगेस्ट ias ऑफिसर्स को मैंने मेंटर किया है जो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही इस पेपर को पास कर गए हैं। सिम्मी करण है, डॉक्टर आदित्य शर्मा है, मृदुल शिवहरे हैं, रितिका है, गौरव बुडानिया, बहुत सारे बच्चे हैं जो ias बने हैं फर्स्ट ही अटेम्प्ट में। हर किसी बच्चे का अपना एक यूएसपी होता है, यूनिक सेलिंग पॉइंट होता है। इवैल्यूएटर को वो उससे कनेक्ट करता है ताकि उसको वो एक्स्ट्रा मार्क्स मिल पाए। इस साल के बच्चों के लिए मैं कुछ नया लेके आने की कोशिश की है मैंने। ये सब हमारे लास्ट ईयर के मेंस के कोर्सेज के बच्चे हैं। ये वो हम इंटरव्यू वाले बच्चे नहीं छापते हैं कि मॉक इंटरव्यू करा के और उनके नाम से हम सिलेक्शंस दिखा रहे हैं। सब मेंस ओरिएंटेड बच्चे हैं हमारे किसी ना किसी मेंस के कोर्स के। दो चीजें मैं डिस्कस करूंगा आज जो आपको आज से ही अपनी आंसर राइटिंग में इनकॉर्पोरेट करनी है, भले ये आप 2024 लिख रहे हैं या 2025 लिख रहे हैं। एक तो 1% डेटा है। देखिए ये आपका रेडीमेड इंट्रोडक्शन है। अगर आपने पीवाईक्यूज देखे होंगे तो आपको पता होगा सेविंग्स रेट और जीडीपी का क्वेश्चन आया हुआ है, इन्वेस्टमेंट और जीडीपी का क्वेश्चन आया हुआ है, इन्वेस्टमेंट और जीडीपी का क्वेश्चन आया हुआ है, अनएम्प्लॉयमेंट और जीडीपी का क्वेश्चन आया हुआ है। इस बार वुमेन लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन का क्वेश्चन आ सकता है बिकॉज वो इंक्रीजिंग ट्रेंड पे है। जहां वो 23-24% था वो 34-35% पे आ गया है अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे। ये सब हमारे रेडीमेड इंट्रोडक्शन हैं कि अगर 1% increase in women participation Indian labour force is going to increase GDP by 0.4%। FAO का डेटा कुछ और होगा, इसका डेटा कुछ और होगा, बट ये सब आपको एटलीस्ट रफ पता होना चाहिए ताकि 0.5 मार्क्स एक्स्ट्रा हम लेके आए। अब ये आपको एज इट इज क्राइम नहीं करना है कि मतलब इसने अगर बोला 2.7% तो आपको एग्जैक्ट 2.7, 2.5 भी चलेगा, 3 भी चलेगा, 2 भी चलेगा, बट एटलीस्ट एक कोरिलेशन पता होना चाहिए। आंसर राइटिंग की स्टाइल में वो 1% डेटा का फ्लेयर दिखना चाहिए। जीएस वन में भी, 2 में भी, 3 में भी। कुछ बच्चे पूछ रहे थे सर एथिक्स में ऐसा क्या करें, एक प्लेटूइंग आ गया है। सो अब हमने कुछ वो फॉर्मूला बेस्ड करके कुछ इस बार नया इनिशिएटिव है theIAShub का, ये फॉर्मूलेज को कैसे ऐड करेंगे? सेशन के एंड में मैं दिखाऊंगा कि कुछ जो हमारे एनरोल्ड बच्चे हैं QEP के, उन्होंने कैसे इसको ऐड करना स्टार्ट किया है। सो, जैसे इकोनॉमिक्स वाला पार्ट है, growth and employment leads to decrease in poverty, leads to decrease in inequality, increasing opportunity. अब आप इसको कहां लिख सकते हैं? आप इसको लिख सकते हैं इंट्रोडक्शन के बाद, जैसे ये क्वेश्चन है आपने इंट्रोडक्शन लिया उसके बाद आप ये लिख सकते हैं, या आप बॉडी के अंदर लिख सकते हैं जो आंसर राइटिंग की बॉडी कंपोनेंट होता है, या आप एज ए वे फॉरवर्ड लिख सकते हैं। अगर कोई पॉजिटिव, अ, फॉर्मूला है आपके पास तो आप उसको as a positive way forward की तरह लिख सकते हैं। जैसे इंक्लूसिव ग्रोथ है, इंक्लूसिव ग्रोथ अपने को पता है एक रिपीटेड थीम है, यूजुअली ऑल्टरनेट ईयर्स या हर साल पूछता है। So welfare plus social safety net equals to increasing resilience, decreasing poverty trap, decreasing inequality. ये बहुत ही बढ़िया वे फॉरवर्ड हो जाएगा आपका। सो, आपको नहीं सिर्फ again you don't have to cram all these formulas, अपने को पढ़ने हैं मल्टीपल टाइम्स और हमें रियल टाइम में अपने लिए नए फॉर्मूलेज बनाने हैं। मैं दिखाता हूं कि जो हमारे बच्चे हैं वो कैसे इन फॉर्मूलेज को बना रहे हैं। आपको बेटा बस तीन घंटे देने हैं। अगर आप मेंस 2024 भी लिख रहे हैं तब भी आप तीन घंटे इन फॉर्मूलेज को पढ़ के, ये qep pocket notes वाले फॉर्मूलेज हैं, आप इनको पढ़ के एटलीस्ट बारह पंद्रह नंबर बढ़ा सकते हो चारों पेपर मिला के। बिकॉज ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ इको में यूज होगा, अरे भाई ज्योग्राफी में भी यूज होगा, हिस्ट्री में भी यूज कर सकते हो आप इसको, पॉलिटी में, सोसाइटी में, इंटरनेशनल रिलेशंस में, इवन एथिक्स में यूज करोगे। देखो मैं दिखाता हूं आपको, जैसे ये ज्योग्राफी वाला पार्ट है, सिमिलरली एथिक्स वाला पार्ट है। सो एथिक्स के सेक्शन वन में यूज कर सकते हो आप, केस स्टडी में यूज कर सकते हैं हम इन फॉर्मूलाज को। सो, वो आपको इनोवेटिवली अपने हर आंसर में यूज करने की कोशिश करनी है। Again this is for the first time and such innovation has come into UPSC की आंसर राइटिंग। सो इवैल्यूएटर को भी बहुत ज्यादा आइडिया नहीं होगा इस वाले पार्ट का। सो, चौबीस और पच्चीस में आपको इस एक्स्ट्रा एज का फायदा मिलेगा। जैसे हम देखते हैं ना माइक्रो डायग्राम्स, इस बार बहुत बच्चों ने ग्राफ राफ रैंक टू थ्री फोर वन, आप देखेंगे इन टॉप रैंकर्स ने बहुत अच्छे अच्छे छोटे छोटे ग्राफ माइक्रो डायग्राम्स बनाए हैं। ये एवरलास्टिंग नहीं चलेंगे, मतलब ऐसा नहीं होगा कि ये कई पांच छह साल बाद भी इसका रेलेवेंस होगा। जब सारे बच्चे वैसे आंसर लिखने लग जाते हैं तो फिर आपको कुछ डिफरेंट करना पड़ता है। सो, चौबीस और पच्चीस में मुझे ऐसा लगता है कि इनका सिग्निफिकेंस चौबीस पच्चीस में बहुत रहेगा। आप अगर एक्स्ट्रा एज चौबीस में ही ले लेते हैं तो एटलीस्ट आपके बारह पंद्रह नंबर अपन बढ़ा सकते हैं इसमें। क्वेश्चन आया, इंट्रोडक्शन लिखा, फॉर्मूला लिखा, क्वेश्चन आया, इंट्रोडक्शन लिखा, फॉर्मूला। अब ये बनाया हुआ है, बच्चे ने खुद बनाया है ये फॉर्मूला। जैसे मोदी जी ने दिया था IT plus IT equals to IT, तो उन्होंने DD plus DD equals to DD बना दिया और फुल फॉर्म लिख दिया नीचे। ये आप भी अगर तीन घंटे सोचोगे, बस ये थिंकिंग प्रोसेस का फर्क है। अभी आप सोचते हो कि पहले मैं अपने बेसिक पढ़ लूं, सब पढ़ लूं, तब कहीं जाके मैं qep pocket notes या किसी वैल्यू एडिशन पे जाऊंगा। ऐसा नहीं है। इतने सालों से अपन कन्वेंशनल पढ़ते ही आए हैं, उस कन्वेंशनल के बेसिस पे एक कन्वेंशनल ही मार्क्स आते हैं। अगर हम वैल्यू ऐड करेंगे तभी हमारे एक्स्ट्रा नंबर आएंगे।
ये क्वेश्चन है डिजिटल लिटरेसी वाला, तो आप देखिए बच्चे ने लिखा है ई गवर्नेंस, ब्रैकेट में उसको एक्सप्लेन किया है services, digital penetration, basic amenities, socio economic development. So अपने को कुछ इस तरीके का फॉर्मूला बेस्ड करना है। फिर उन्होंने ब्रेनस्टॉर्म किया है कि F F plus F F आप इक्वल्स टू एफ एफ कर सकते हैं, या F F farm to fork plus food factories plus fruits and fisheries equals to future ready farmer. So ये कुछ इनोवेशन, अब इसको कहां यूज करेंगे ये भी लिखा है उसने, उसके नोट्स की कॉपी है, I asked him कि भाई तो अपनी कॉपी दे दे मुझे। सो ये इस तरीके का आपको फॉर्मूला बेस्ड वैल्यू एडिशन करना चाहिए, एकदम नया है। मतलब कि आप कुछ भी टॉपर्स की आंसर कॉपी देख लीजिए, उसमें कहीं आपको ये कंपोनेंट नहीं मिलेगा। चौदह पंद्रह दिन है अपने पास मेंस के लिए, मतलब जीएस के लिए पंद्रह दिन है अपने पास, तीन घंटे ही देने हैं बस आपको ये कंटेंट पढ़ने के लिए। आप इसको पढ़िए, मॉक में लिखिए ना, अभी आप फुल लेंथ टेस्ट देने वाले होंगे, वहां वैल्यू ऐड करिए, थोड़ा सा कंटेंट बढ़ाइए। बारह से पंद्रह लो हैंगिंग फ्रूट हैं, ट्वेल्व टू फिफ्टीन मार्क्स आप इजीली बढ़ा सकते हैं। सिमिलरली आप ग्राफ को यूज करना सीखिए कि भाई अपने को ये पता है इंडिया में एवरेज लैंड होल्डिंग कम है तो पॉइंट जीरो नाइन है, अपने को पता है जीरो पॉइंट नाइन है। यूएस यूके से कंपेयर अगर आपको करना, आप छोटा सा ग्राफ बना सकते हैं इसमें, rather than just writing in text format. वैसे ही आप रोड रेल का कितना शेयर है उसका बना सकते हैं। सॉरी है क्योंकि ये जो QEP में मैं ब्रेनस्टॉर्म कराता हूं, बच्चे अपना टेम्पलेट अपलोड करते हैं इवैल्यूएशन के टाइम, उन्हीं की कॉपी का डायरेक्टली डायग्राम है, इसीलिए कुछ कोई एक ब्लैक मिलेगा, कोई ब्लू मिलेगा। ये डायग्राम आप यूज कर सकते हैं। रॉ पोटैटो की प्राइस क्या है, केचप प्राइस क्या है, फूड प्रोसेसिंग के सिग्निफिकेंस में लिख सकते हैं, इनकम इंक्रीज में लिख सकते हैं। ये छोटे आप मैप्स बना सकते हैं इंडिया के। अगेन थोड़ा पैची लग रहा है आपको, सॉरी, बिकॉज हर बच्चे का एक वन पेजर का ब्रेनस्टॉर्मिंग कराता हूं जो मैं QEP में, वहीं की इमेजेस लेके हमने ये पीपीटी बनाया है। इंडिया, चाइना, ब्राजील में फार्म मैकेनाइजेशन को कंपेयर कर लिया। ये सो ये छोटे छोटे फैक्ट्स, ये one percent increase in food processing, one point one percent increase in GDP, processed food plus efficient storage plus stable price equals to this. अब जब आप ऐसा इनोवेटिव आंसर लिखोगे ना, तो evaluator will be forced to give you some extra marks. आप इसको नॉर्मल लाइन में भी लिख सकते थे, but unless and until you do some level of innovation, आपको हर आंसर के हर पॉइंट में इनोवेशन करना ही नहीं है। उन बीस सवाल में से सिर्फ पांच छह क्वेश्चन में अपन इनोवेशन कर देंगे, पांच छह नंबर बढ़ जाएगा। ये आप कंपोनेंट इंक्रीज करा सकते हैं डायग्राम वाला, यहां डायग्राम इंक्रीज हो रहा है। सो ब्रॉडली तीन घंटे अपने आप को दीजिए, ये रिक्वेस्ट यू। सेम इनपुट अगर आप किसी मशीन को देंगे तो सेम ही आउटपुट निकलेगा। अगर आप मेंस चौबीस के भी बच्चे हैं या पच्चीस के बच्चे हैं, you should read all these pocket booklets, majority of you must have bought it. सस्ता सा प्रोडक्ट है एकदम, इसको देख के पढ़ के इसको लेके स्टोरेज लाइब्रेरी नहीं बनाना है अपने को, इनको पढ़ना है, अपने आंसर्स में इनकॉर्पोरेट करना स्टार्ट करना है। अगर आप दो हज़ार चौबीस वाले बच्चे हैं तब तो आपको डेफिनेटली तीन या चार घंटे देखे ये फॉर्मूला बेस्ड वाला कंपोनेंट अपने आप में इम्बाइब कर लो। सो अगस्त, सॉरी सितंबर ट्वेंटी से आपके एग्जाम्स हैं, आप पक्का अपने फुल टेस्ट लिख रहे होंगे। सो नेक्स्ट 14-15 डेज की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए उसका एक वीडियो बनाऊंगा मैं आपके साथ में। I think most probably tomorrow I am going to share it with you. But अभी के लिए आई रिक्वेस्ट यू, अगर आज ही दे सकते हैं तो तीन घंटे बैठ के ब्रेनस्टॉर्म करके या तो एक सर्कल बना लो या कुछ और। आप यहाँ कमेंट्स में कुछ इनोवेटिव फॉर्मूले सजेस्ट भी कर सकते हो। अगर आप 2025 के बच्चे हो तो 24 वालों की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। कुछ इनोवेटिव फॉर्मूलाज आप कमेंट्स में डाल दो, कुछ मैं अपनी टीम को भी बोल दूंगा ऐड कराने के लिए, so that all of us can do some value addition into it. वरना तो यूट्यूब पे रील्स देख देख के टाइम वेस्ट तो अपन कर ही रहे हैं भाई। चलो फिर all the very best, thank you.